Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे shree cement के बारे में। फ्रेंड्स, ये जो shree cement में अभी जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, स्टॉक का प्राइस ऑलमोस्ट यहाँ पे ट्वेंटी परसेंटेज का करेक्शन आ चुका है। अगर हम देखेंगे स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई था थर्टी टू थाउजेंड से लेके ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड तक आ चुका है। तो अभी इस हिसाब से करेक्शन जिस हिसाब से हो रहा है स्टॉक में, हमें क्या करना चाहिए? वो स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेना है या तो फिर अगर हमारे पोर्टफोलियो में है तो एवरेजिंग कर सकते हैं, या तो फिर स्टॉक को सेल करके निकल जाना चाहिए। फ्रेंड्स, ये वीडियो में उसके पूरा जानकारी ये हम लेंगे, ठीक है। अभी अगर देखेंगे स्टॉक का एनालिसिस करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए, आगे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकता है। फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे तो ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए, जो कि बेस्ट स्टॉक कैसे हम स्क्रीनिंग करते हैं, एक अच्छा सा स्टॉक को कैसे हम पिक करते हैं, इसके लिए ये वीडियो आपको देखना जरूरी है। उसके साथ में स्क्रीनर डॉट इन का हम कैसे यूज करते हैं, ये वीडियो भी आपको देखना बहुत जरूरी है। अगर आप Stock market में न्यूली एंटर किए हैं, अगर आपको लॉस हो रहा है तो आपको ये बेसिक जो हम कैसे स्टॉक वगैरह सिलेक्ट करते हैं, हम ट्रेडिंग ट्यूटोरियल जो लिखा हुआ है, जो प्लेलिस्ट है, ये प्लेलिस्ट को जरूर विजिट कीजिए और यहाँ पे काफ़ी सारा चीज़ें आपको सीखने को मिल जाएगा कि कैसे एक अच्छा सा स्टॉक को पिक करते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे shree cement जो है ये एक मार्केट लीडर कंपनी है, इसको मार्केट कैप के हिसाब से सेकंड नंबर पे आता है। अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे देखिए 94,000 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि पहला नंबर पे आता है मार्केट कैप के हिसाब से अल्ट्राटेक सीमेंट, ठीक है। तो अगर हम कंपनी का बात देखेंगे तो कंपनी कौन सा फील्ड में काम करता है, सीमेंट इंडस्ट्री से जाहिर सी काम काम करता है सीमेंट इंडस्ट्री से। इनका जो प्रोडक्ट है आप देखिए, जो बंगर सीमेंट है और यहाँ पे श्री जंगरोधक सीमेंट है, हाँ यहाँ पे ये सब सीमेंट है, रोफन है, यहाँ पे रॉक स्ट्रॉन्ग सीमेंट है। तो इस हिसाब से अगर इनका स्लोगन भी देखेंगे ना तो यहाँ पे स्लोगन देखिए, यहाँ पे बंगर सीमेंट में अगर देखेंगे सस्ता नहीं सबसे अच्छा, यहाँ पे बहुत अच्छा स्लोगन चलता है, टीवी में आर चलता है, आपने देखा होगा। तो यहाँ पे shree cement का यहाँ पे जंग रोधक है। तो यहाँ पे इस हिसाब से अगर कंपनी की बात करेंगे तो कंपनी एक जो है इसके साथ में सीमेंट के साथ में यहाँ पे एसीसी ब्लॉक भी बनाती है, ठीक है। अगर कंपनी में आप देखेंगे तो यहाँ पे उसके साथ में पावर इंडस्ट्रीज में भी है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कहाँ पे कहाँ पे उनका प्रोडक्ट मतलब प्लांट लोकेशन है, आप आके यहाँ पे देख सकते हैं। कंपनी का प्लांट लोकेशन देखिए, जो कि कंपनी का प्लांट लोकेशन बिहार में है, छत्तीसगढ़ में है, हरियाणा में है, यहाँ पे झारखंड में है, कर्नाटका में है, महाराष्ट्र में है, यहाँ पे है उड़ीसा में है, और यहाँ पे राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, यहाँ पे सब कंपनी का लोकेशन है। अगर इसी हिसाब से हम अगर जाके कंपनी का एक बार ओवरव्यू देखेंगे, यहाँ पे स्क्रीनर में कंपनी का जो मार्केट कैप है 94,000 करोड़ का मार्केट कैप है, इस कंपनी का पी थर्टी सिक्स पे चल रहा है। अगर हम देखेंगे आरओसी, यहाँ पे 19 का आरओसी है, प्रमोटर प्लेज जो है प्रमोटर प्लेज जीरो है और प्रमोटर का होल्डिंग 62% का होल्डिंग है। फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे तो इस कंपनी में डेट इतना ज़्यादा नहीं है, जिस हिसाब से हम देख रहे हैं यहाँ पे थर्टीन परसेंटेज का मतलब यहाँ पे zero point one three percent का डेट है, मतलब थर्टीन परसेंटेज का डेट है। अगर इस हिसाब से हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी का जो ऑल टाइम हाई था thirty two thirty two thousand fifty के पास में लाइफ टाइम हाई था। अभी अगर देखते हैं करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है twenty six thousand three eleven पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, ठीक है। इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ये स्टॉक का यहाँ पे अगर क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो यहाँ पे सितंबर का क्वार्टर में 3373 करोड़ का सेल्स हुआ है, जो कि पिछला सितंबर में 3281 करोड़ का सेल्स था। अगर हम नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट में भी एक ग्रोथ देखने को मिला है सितंबर टू सितंबर अगर कंपेयर करेंगे तो अगर ईयर ऑन ईयर कंपेयर करते हैं यहाँ पे 527 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, अभी अगर देखते हैं 563 करोड़ का नेट प्रॉफिट आया है, जो कि ग्रोथ नजर आ रहा है। लेकिन अगर क्वार्टर टू क्वार्टर अगर हम कंपेयर करेंगे 630 करोड़ से यहाँ पे 563 करोड़ हो चुका है, तो मतलब डिक्लाइन नजर आ रहा है। अगर इसी हिसाब से हम लास्ट चार क्वार्टर का भी हम डाटा देखेंगे तो यहाँ पे बढ़िया सा डाटा नजर आ रहा है, जो कि लास्ट चार क्वार्टर में नेट प्रॉफिट 2622 करोड़ का हुआ है। अगर हम सेल्स की बात करेंगे 14,785 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को नजर आ रहा है। अगर हम बैलेंस शीट में जाके यहाँ पे रिजर्व देखते हैं, रिजर्व हर एक क्वार्टर में बढ़ते जा रहा है, रिजर्व में तो बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है। तो इसी हिसाब से बोरोइंग कितना है, बोरोइंग बहुत कम है, जो कि 2143 करोड़ का है। कंपनी का मार्केट कैप भी बहुत बढ़िया है, लार्ज कैप स्टॉक है। अगर प्रमोटर का होल्डिंग देखेंगे यहाँ पे बहुत बढ़िया प्रमोटर होल्डिंग है, जो कि 62% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में 13% का होल्डिंग है, डीआई के पास में 10% का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में 13.8% का होल्डिंग है। फ्रेंड्स ये सब डाटा तो बराबर बढ़िया नजर आ रहा है। अगर आप देखेंगे ना यहाँ पे देखिए प्रमोटर के अलावा अगर आप देखेंगे यहाँ पे एफआई, एफआई हर एक क्वार्टर में यहाँ पे कुछ ना कुछ स्टेक इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पे 11.37 था, उसके बाद में 12.18% हुआ, उसके बाद में 12.51% हुआ, यहाँ पे 13.02% है, उसके बाद में 13.53% है। मतलब बढ़िया सा यहाँ पे एफआई अपना स्टेक इंक्रीज कर रहा है, जो कि बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है। अगर इसके अलावा अगर हम जाके चार्ट पैटर्न में देखते हैं तो स्टॉक अभी क्या है, इस, इस प्राइस पे हमें लेना चाहिए या तो फिर इंतजार करना चाहिए। फ्रेंड्स अगर हम देखेंगे आरएसआई की बात करेंगे, आरएसआई तो अभी 46 पे चल रहा है, लेकिन अगर हम मूविंग एवरेज की बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस स्टॉक का आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है और स्टॉक का प्राइस कितना परसेंटेज गिर चुका है एक बार वो भी देख लेंगे। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ऑल टाइम हाई से अगर हम मेजर करेंगे यहाँ पे स्टॉक को, ऑल टाइम हाई से लेके स्टॉक अभी जो ट्रेडिंग हो रहा है इस हिसाब से 19% का करेक्शन हो चुका है ये स्टॉक में, जो कि एक बहुत बड़ा लार्ज कैप स्टॉक है जिसका मार्केट कैप एक 96,000 करोड़ का मार्केट कैप है, सॉरी 95,000 का मार्केट कैप है। तो एक, एक लार्ज कैप स्टॉक है, इतना बड़ा सा करेक्शन हो चुका है 20% का। और एक इसमें देखेंगे एक स्टॉक एक Multibagger है, अगर हम यहाँ पे वीकली चार्ट पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए स्टॉक क्या Multibagger रिटर्न दिया है, ठीक है, एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। इसका रिटर्न के बारे में अगर बात करेंगे ना, यहाँ पे देखिए 10 साल का क्या एवरेज है, दस साल में 29 परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न दिया, समझ रहे हैं ना कितना जबरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक का। स्टॉक का अगर कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ की बात करेंगे, यहाँ पे फाइव इयर्स में ट्वेंटी परसेंटेज का सीएजीआर ग्रोथ दिया है सेल्स में। तो इस हिसाब से कंपनी एक Multibagger ग्रोथ भी दिखाया है, उसी हिसाब से Multibagger रिटर्न भी दिया है। जो स्टॉक का प्राइस है बिल्कुल यहाँ पे ग्रोथ को फॉलो कर रहा है, ठीक है। अगर आप देखेंगे ना इस स्टॉक में जहाँ पे इतना बड़ा सा भारी करेक्शन होता है ना, उसके बाद में स्टॉक आके हंड्रेड डे का वीकली चार्ट पे वहीं पे आके सपोर्ट लेता है। देखिए आप यहाँ पे भी एक बार हंड्रेड डे का वीकली चार्ट पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे भी एक बार लिया है, यहाँ पे भी एक बार लिया है, यहाँ पे भी एक बार भारी गिरावट हुआ तो उसके बाद में यहाँ पे भी लिया है, इसके बाद में यहाँ पे आया था, इसके बाद में यहाँ से बंद हो गया। यहाँ पे अगर देखिए यहाँ पे भी हुआ था, यहाँ पे भी हमेशा वीकली चार्ट पे हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को बहुत बढ़िया से फॉलो कर रहा है। अगर आपको बाय करना है ना फ्रेंड्स, ये एक बहुत बढ़िया सा मुझे लग रहा है आपके लिए मौका हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए स्टॉक का अगर आप सपोर्ट की बात करेंगे, यहाँ पे स्टॉक एक रेंज पे यहाँ पे ट्रेडिंग हो रहा है। अब देखिए काफी दिनों से अगर आप देखेंगे ना स्टॉक इसी हिसाब से इसी रेंज पे ही चल रहा है, ठीक है ना। तो अब देखिए यहाँ पे 26,000 से लेके यहाँ पे 25,000 का रेंज पे ही स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है ये यहाँ पे अगर लास्ट चार वीक का भी अगर आप चार्ट पैटर्न देखेंगे ना, तो यहाँ पे देखिए स्टॉक इसी बॉक्स के अंदर में ट्रेडिंग हो रहा है। अगर आपको बाइंग करना है ना फ्रेंड्स, ये जो इस हिसाब से चल रहा है तो इस हिसाब से आप बाई करके चल सकते हैं, जो कि two thousand five hundred sorry twenty five thousand five hundred पे आप बिल्कुल इस स्टॉक को बाई कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी लेके आ सकता आया है। अगर हम आपको अगर ये स्टॉक को आप अगर लेके चलते हैं यहाँ पे swing trade में, आपको कितना परसेंटेज का प्रॉफिट हो सकता है। अगर आप यहाँ से पिक करते हैं, अगर ऑल टाइम हाई तक अगर ये स्टॉक को होल्ड करके चलते हैं फ्रेंड्स, आपको एक 25% परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है क्योंकि एक लार्ज कैप स्टॉक है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसका परफॉर्मेंस भी एक Multibagger रिटर्न का परफॉर्मेंस है, सेल्स भी बहुत बढ़िया से ग्रोथ नजर आ रहा है, ठीक है। ये स्टॉक में आपको अगर पोजीशन बनाएंगे सिक्स टू नाइन मंथ्स में आपको एक 25% परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि लार्ज कैप स्टॉक की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग करना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस रेंज पे एक स्टॉक बाय करके ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद में अगर स्टॉक में फॉल होता है तो और एक फाइव परसेंट या तो फिर टेन परसेंट का फॉल में आप फिर बाय करके चल सकते हैं। स्टॉक कोई बुरा नहीं है, बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न देने वाला स्टॉक है, अभी भी वही Multibagger रिटर्न देने का दम रखता है, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको, मैं आपको और एक रेंज बताना चाहूंगा, अगर आपको swing trade करना है फ्रेंड्स, swing trade में अगर आप बने रहना चाहते हैं, जो कि वन मंथ्स में आपको टारगेट चाहिए, तो आपको ये लेवल जो कि परफेक्टली आपको ये लेवल जो आपको मिल जाएगा, ठीक है। आपको टारगेट क्या रहेगा मैं आपको बताने की, देखिए अगर 29,700 तक अगर आप स्टॉक को बाय कर मतलब टारगेट रखेंगे तो आपको ये जो टारगेट है ना बहुत जल्दी अचीव हो सकता है, वन मंथ में भी अचीव हो सकता है, ठीक है। वन मंथ का अगर टारगेट देखते हैं तो कितना परसेंटेज का गेन आता है, देखिए वन मंथ अगर स्टॉक को आप होल्ड करेंगे ना बारह परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। मैं क्यों बोल रहा हूँ उसका पीछे की रीजन देखिए, स्टॉक में कंसोलिडेशन किस हिसाब से हुआ है वो एक बार देख लीजिए। स्टॉक एक बहुत अच्छा से कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है, मतलब बहुत अच्छा से एक्युमुलेशन हो रहा है, ठीक है। देखिए कितना अच्छा से एक्युमुलेशन हो रहा है, ठीक है। लेकिन स्टॉक का यहाँ पे एक ब्रेकआउट पॉइंट भी है, ये आपको देखना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तब भी आपको बाई करना है जब एक ब्रेकआउट होगा उसके बाद में आप बाई करेंगे। ब्रेकआउट कितने में होगा, ये स्टॉक को अगर आपको बाई करना है तो यहाँ पे 26,650 पे आप बाई कीजिए, उससे पहले आप बाई मत कीजिए, ठीक है। ये स्ट्रिक्टली मैं आपको बोल रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आपको स्ट्रिक्टली अगर ये लाइन फॉलो करेंगे उसके बाद में आप बाई कीजिए। स्टॉक को आपको बाई तभी करना है जो कि 26,650 के लेवल पे बाई कीजिए और एक ग्रीन कैंडल पे बाई कीजिए। आपको यहाँ पे बियरिश कैंडल पे बाई कर, नहीं करना है, आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल पे बाई करना है। ये रेंज से, ये बॉक्स से अगर बाहर आ गया ना स्टॉक 26,650 के बाद में अगर आप बाय करेंगे आपको इमीडिएटली टारगेट अचीव हो जाएगा, जो कि one month maximum one month ऐसा भी हो सकता है, वन वीक में भी टारगेट अचीव हो सकता है, जो कि इलेवन परसेंटेज का टारगेट है, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप अपना पोजीशन बनाने से पहले खुद का भी जरूर एक बार रिस्क रिवार्ड रेशियो भी चेक कर लीजिए और अपना हिसाब से एनालिसिस भी जरूर कर लीजिए, क्योंकि कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे खुद का एनालिसिस करना बहुत जरूरी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो स्टॉक तो फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो भी लेके चल सकते हैं, अगर swing trade के लिए लेना है तो भी लेके चल सकते हैं। अगर आपको शॉर्ट टर्म का गेन चाहिए तो यहाँ तक का आपको टारगेट रखना है जो कि 29,700 तक का। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए लेना, सॉरी सिक्स टू नाइन मंथ्स का टारगेट चाहिए तो आपको यहाँ पे ऑल टाइम हाई तक इंटैक्ट करके चल सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए फ्रेंड्स, आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है। वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कीजिए, ठीक है। फ्रेंड्स के साथ में भी वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ये भी वो भी एक अच्छा सा स्टॉक में पोजीशन बना के अच्छा सा गेन ले सकते हैं। वन मंथ में एक इलेवन परसेंटेज का गेन मिल सकता है, ठीक है। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।